कॉंग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांदी ने कॉंग्रेस के सभी मुख्यमंत्रियों से गर्भवती और स्तंपान कराने वाली महिलाओं की मदद करने को कहा है सोनिया ने सभी मुख्य मंत्रियों को चिट्थी लिखकर कहा सभी पात्र महिलाओं को राश्रिय खाद्य सुरक्षा कानून एने पैसे 2013 के तहट कम से कम 6,000 रुपे की सहायता उपलब्द कराएं सोनिया गांदी ने चिट्थी में लिखा जिन महिलाओं को प्रदानमंत्री मात्रिय वंदना योजना पीमाइम विवाय के तहट आर्थिक मदद नहीं मिल रही है उन्हें यह सहायता देना सुनिश्चित किया जाए उन्होंने अपनी चिट्थी में लिखा कि प्यमाइम विवाय के तहट महिलाओं को मिलने वाली सहायता की रकम 6,000 रुपे से घटा कर 5.000 कर दी गई है साथ ही प्यमाइम विवाय में केवल पहले बच्चे के लिए ही महिला को आर्थिक सहायता देने का प्रावधान है जबकि एनेप से में ऐसा कोई प्रतिबंध नहीं है मनमोहन सिंग की सरकार खाद्य सुरक्षा कानून लाई यूपे 2 के दोरान मनमोहन सिंग की सरकार ने 2013 में राश्रिय खाद्य सुरक्षा कानून एनेप से लागू किया था एने पेसे का उद्देशे सभी को सस्ती दरों पर भोजन उपलब्द कराना था इसके तहित 50% शहरी और 55% ग्रामीन अबादी को सारवजनिक वितरन प्रनाली PDAs के तहित राशन उपलब्द कराया जाना था